Hello friends, welcome to my channel. So guys, अभी आप जो वीडियो देख रहे हो tom and Jerry का, इस वीडियो को मैंने बनाया है। जस्ट फाइव मिनट के अंदर ही मैंने इस वीडियो को रेडी कर लिया था। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ copy paste करना है। सो अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो आप इस वीडियो को थोड़ा सा देख लो। इस वीडियो को देखोगे तो आपको विश्वास हो जाएगा, जो कि आपको एकदम रियल देखने में लगेगा। तो इस तरह का वीडियो आप भी बना सकते हो। अगर आपको बनाना है तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना और इस वीडियो को लाइक share भी कर देना। सो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, आपको क्या करना है, आपको यूट्यूब से ही वीडियो डाउनलोड करना है। यहाँ पे आपको लिखना है Tom and Jerry. Tom and Jerry लिख के आप यहाँ पे सर्च करेंगे, बहुत सारा वीडियोस आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है, फिर यहाँ पे फ़िल्टर पे क्लिक करना होगा। Then यहाँ पे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे लिखा होगा क्रिएटिव कॉमन्स, तो क्रिएटिव कॉमन्स जो लिखा है इस पे आपको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन है, अप्लाई पे क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे क्रिएटिव कॉमन्स जितने भी वीडियोस होंगे आपके सामने आ जाएंगे, जो tom and Jerry का वीडियो होगा। तो यहाँ पे इसमें से आप कोई भी वीडियोस को यूज कर सकते हो, आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम, कॉपीराइट स्ट्राइक आपको नहीं मिलेगा, जो कि ये सारे जो क्रिएटिव कॉमन्स वीडियो हैं, तो इसलिए आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा वीडियोस आपको tom and Jerry का यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सो आप यहाँ से डाउनलोड करके काइनमास्टर से एडिट करके वीडियो बना सकते हो। सो चलिए यहाँ से तो आप अब वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं। अब then आपको क्या करना है, एक और एप्लीकेशन की आपको ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है इमेज सर्च मैन। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना और इसको ओपन करके यहाँ पे आप सर्च करेंगे कार्टून बैकग्राउंड इमेज, तो आपको यहाँ पे बहुत से कार्टून वीडियोस के बनाने के लिए आपको बहुत से बैकग्राउंड इमेजेस आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप फ्री में यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। कोई भी कॉपीराइट यहाँ पे आपको नहीं मिलने वाला है। तो आप यहाँ से इसको इमेज को डाउनलोड कर लेना। Then यहाँ से आपने वीडियो डाउनलोड कर लिया और इमेज डाउनलोड कर लिया। अब यहाँ पे आपको काइनमास्टर को ओपन करना है। सो गाइस, अब काइनमास्टर को ओपन कर लेना है। काइनमास्टर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे सिक्सटीन नाइन रेशियो वाला जो फ्रेम है इसको सेलेक्ट करना है और then यहाँ से मीडिया पे क्लिक करके आपको जो भी आपने बैकग्राउंड इमेज डाउनलोड किया है, यानी जो कार्टून इमेज हमने जो सर्च मैन इमेज सर्च मैन जो एप्लीकेशन से हमने डाउनलोड किया था यहाँ पे इमेज, उसको यहाँ पे ले लेना है। अपने वीडियो के अकॉर्डिंग आपको वीडियो देखना है कि आपका वीडियो कैसा है, कैसा बैकग्राउंड चाहिए, उस हिसाब से आपको यहाँ पे बैकग्राउंड चूज करना है। तो यहाँ से चार पांच हम बैकग्राउंड ले लेते हैं और फिर यहाँ पे आपको क्या करना है कि अगर ये फुल स्क्रीन पे नहीं होता है, ब्लैक पार्ट दिखता है आपके वीडियो में, तो यहाँ पे इस पर क्लिक करके यहाँ पे एक आइकन होगा, इस पर क्लिक करके देन यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ से इसको थोड़ा सा जूम कर लेना है। आपको फुल स्क्रीन पे इसको कर देना है, ब्लैक पार्ट नहीं दिखना चाहिए। तो यहाँ पे फुल पार्ट पे आपको जो भी इमेज छोटा हो उसको यहाँ पे जूम करके इस तरह से आपको सेट कर लेना है। सो अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि बैकग्राउंड रेडी हो गया। अब यहाँ पे लेयर का ऑप्शन है, लेयर पे क्लिक करना है, देन मीडिया पे क्लिक करना है और देन यहाँ से जो वीडियो हमने डाउनलोड किया था उस वीडियो को यहाँ पे लेना है। तो tom and Jerry का जो वीडियो हमने यूट्यूब से डाउनलोड किया है यहाँ पे ओके कर देना है और देन यहाँ पे आप देख सकते हैं ये green screen पे है ये वीडियो। तो green screen हम यहाँ से इसका हटा सकते हैं और यहाँ पे ये जो भी लिखा है, जो सब्सक्राइब बटन है दिख रहा है, तो इसमें से इसको कट करना है। सो हमें पहले अच्छा से सेट कर लेना है इसको, कहाँ से ये स्टार्टिंग हो रहा और कहाँ पे एंडिंग हो रहा। तो जहाँ पे एंड होगा वहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे कैंची का आइकन होगा, यहाँ पे क्लिक करके इसको लेफ़्ट पार्ट को ट्रिम कर देना है और फिर यहाँ से आपको पूरा साइड में पूरा स्टार्टिंग में आपको ले जाना है इस वीडियो को। तो यहाँ पे ये सेट हो गया। अब इसका क्या करना है, अब इसका बैकग्राउंड जो इमेज जो green screen है, green screen को यहाँ पे हटाना है। सो green screen हटाने के लिए हमें यहाँ पे क्या करना है, वीडियो पे क्लिक करना है और देन यहाँ पे देखेंगे आप क्रोमा की का एक ऑप्शन होगा, तो यहाँ पे इसको ऑन कर देना है। ऑन करेंगे तो आपका जो green screen होगा वीडियो में, green screen हट जाएगा। अब आपका ये वीडियो रियल लगेगा एकदम। आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो चलना शुरू हो चुका है। तो इस तरह से आपका वीडियो रियल लगेगा। लेकिन यहाँ पे कुछ पार्ट्स ऐसा है आपको लगेगा कि वीडियो कटा हुआ लगेगा, तो इसको अच्छे से क्लिक करके इसको जूम करके आपको सेट करना होगा बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग, तभी आपका वीडियो रियल लगेगा। तो यहाँ पे इसको जूम करके थोड़ा सा हम इसको सेट कर लेते हैं। अब इसको प्ले करके देखते हैं तो कुछ इस तरह से प्ले होगा। सो अब यह दूसरा पार्ट है। दूसरा पार्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे कटा हुआ लग रहा है। तो अगर इस तरह से कटा हुआ आपको लगता है तो आपको किसी तरह से उसको सेट करना अच्छे से, कटा हुआ नहीं लगना चाहिए। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, उस बैकग्राउंड को जो पहला बैकग्राउंड था उसका काम हो गया, अब दूसरे बैकग्राउंड को लेना है। तो यहाँ से इसको हमें कट करके हटा देना है, फिर दूसरे बैकग्राउंड को ले लेना है और दूसरे बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग हमें इसको अच्छे से सेट करना है कि कटा हुआ ना लगे वीडियो। तो आप देख सकते हैं ये कटा हुआ लग रहा है, टेबल जो है कटा हुआ लग रहा है। तो टेबल को हमें क्या करना है, इसको जूम करके इसको साइड में ले जाना है ताकि ये जो भी कटा हुआ भाग है ये पूरा बैकग्राउंड में सेट हो जाए, ऐसा ना लगे कि ये कटा हुआ है। तो इसको यहाँ पे सेट कर दिया हमने। अब इसको प्ले करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं शुरू से ये चल रहा है वीडियो।
कुछ इस तरह से आपको देखने में लगेगा रियल एकदम। अब यहाँ पे ये आ गया, अब कटा हुआ भाग नहीं दिख रहा है तो अच्छे से हमने इसको सेट कर लिया। अब यहाँ पे ये जो तीसरा पार्ट है इसमें ये जो टेबल है यहाँ पे कटा हुआ लग रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग भी हमें अब इसको भी सेट करना है। तो इसको सेट करने के लिए ये जो दूसरा पार्ट कंप्लीट हुआ इस पर क्लिक करके यहाँ से इस बैकग्राउंड को हमें कट कर लेना है और बैकग्राउंड को कट करके यहाँ पे जो वीडियो है वीडियो को भी कट करना होगा। दोनों चीज़ों को कट करना होगा तभी आप इधर उधर उसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ से बैकग्राउंड को कट कर लिया। अब यहाँ से इसको जो वीडियो है वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इसको अच्छे से यहाँ पे हमें सेट कर देना है। यहाँ पे जो भी कटा हुआ पार्ट है इसको एकदम सटा देना है बैकग्राउंड में ले जाके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कुछ इस तरह से आपको सेट कर देना है। सो, अब आप देख सकते हैं ये सेट हो चुका है, कुछ इस तरह से आपको देखने में लगेगा। अब यहाँ पे जो पार्ट है नेक्स्ट पार्ट, अब यहाँ पे ये कटा हुआ लग रहा है टेबल, यहाँ पे घास वगैरह आ गया, पेड़ आ गया। तो इसको सेट करना है हमें, जो पहले वाला बैकग्राउंड था उसको ही यहाँ पे लेना है, क्योंकि जहाँ पे पेंटिंग कर रहा था वहीं पे इसको भी हमें सेट करना है टेबल को। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, उसको ट्रिम कर देंगे, जो बैकग्राउंड है उसको हटा देंगे और जो पहले हमें हमने बैकग्राउंड लगाया था उसी बैकग्राउंड को यहाँ पे लेंगे। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे ये बैकग्राउंड आ जाएगा। अब यहाँ पे जो टेबल है कटा हुआ, अब इस टेबल को हमें क्या करना है, वहाँ पे सेट करना है उसके साइड में, कटा हुआ नहीं दिखना चाहिए। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे कटा हुआ दिख रहा है, तो इस पर क्लिक करके इसको हम यहाँ पे साइड में ले जाएंगे, थोड़ा सा जूम कर लेंगे और फिर यहाँ पे दोनों चीज़ों को यहाँ पे चिपका देंगे, कटा हुआ थोड़ा सा भी नहीं दिखना चाहिए। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे सेट हो चुका है। अब इसको प्ले करके देखते हैं तो कुछ इस तरह से चलेगा और फिर यहाँ भी कुछ इस तरह से आएगा। ये बिल्कुल ओरिजिनल वीडियो लगेगा, tom and Jerry का जो वीडियो होता है बिल्कुल सेम उसी तरह का यहाँ पे ये रियल वीडियो लगने वाला है। इसी तरह से आपको बनाना है, आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है, इस तरह से आप बना सकते हो। सो फाइनली ये वीडियो हमारा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो कुछ इस तरह से ये प्ले होगा, इसको पूरा प्ले करके देख लेते हैं। सो आपको थोड़ा सा भी कटा हुआ भाग नहीं दिखेगा, आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा तभी आप इस तरह से बना पाएंगे। आपको बैकग्राउंड चूज करना पड़ेगा, अपने जो वीडियो है उसके अकॉर्डिंग आपको बैकग्राउंड सही से चूज करना होगा और उस हिसाब से इसको कट कर करके आपको सेट करना होगा, तभी आप इस तरह का वीडियो बना पाएंगे। सो फाइनली हमने इस वीडियो को रेडी कर दिया। सो इस तरह से आप भी ऐसा वीडियो बना सकते हो बहुत ईजी तरीके से। तो अब यहाँ पे फाइनली ये वीडियो रेडी हो चुका है। तो अब इसको हमें क्या करना है, एक्सपोर्ट करना है। सो एक्सपोर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखेंगे तीर का आइकन है कॉर्नर में, तो यहाँ पे तीर वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है और then यहाँ से आपको क्वालिटी चूज कर लेना है और फिर एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, आपका वीडियो यहाँ से एक्सपोर्ट हो जाएगा। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल को subscribe kijiye.